Hello friends, welcome back to my channel pregnancy care and advice. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 ऐसे लक्षणों के बारे में जिनमें से अगर आपको एक भी अपने अंदर नज़र आता है तो आपने डेफिनेटली एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। और दोस्तों ये सारे जो सिम्टम्स मैं आपको बताने जा रही हूँ ये सारे हमारे बुजुर्गों के तजुर्बे के आधार पर हैं, तो आपको इसका कोई भी गलत मतलब नहीं लेना है, ये सिर्फ आपकी उत्सुकता को शांत करने के लिए है। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा एंड तक बिना स्किप किए। और अगर मेरे इस channel pregnancy care and advice पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें और आपकी pregnancy एक हेल्दी pregnancy बन सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला लक्षण है दोस्तों पैरों में सूजन आना और पैरों का ठंडा पड़ जाना। तो दोस्तों अगर आपको अपने अंदर ये लक्षण नज़र आ रहा है, आपके हाथ पैर ठंडे पड़ रहे हैं, स्वेलिंग उनमें आ रही है, तो आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। दूसरा लक्षण है दोस्तों पेट का नीचे की ओर झुका हुआ रहना। ये एक बहुत ही बड़ा साइन माना जाता है बेबी बॉय होने का। इसके साथ ही दोस्तों पेट के निचले हिस्से में दर्द रहना, ये भी बेबी बॉय होने का सिम्टम माना जाता है। तीसरा जो सिम्टम है दोस्तों वो है ब्रेस्ट में चेंजेस दिखाई देना। एक ब्रेस्ट आपको बड़ा दिखाई देगा तो दूसरा आपको छोटा दिखाई देगा। अगर आपको अपने ब्रेस्ट के साइज में चेंजेस नजर आ रहे हैं और इसके साथ ही साथ उनमें दर्द महसूस हो रहा है तो आपने भी एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। नेक्स्ट जो लक्षण है दोस्तों वो आपकी नाक की शेप में आपको दिखाई देगा। आपकी जो नाक है वो आपको थोड़ी सी उठी हुई नजर आएगी, यानी कि थोड़ा सा उभरी हुई नजर आएगी, तब भी ऐसा माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। नेक्स्ट है दोस्तों मुंह का टेस्ट चेंज हो जाना। जो चीज़ें आपको पहले पसंद थी वो अब आपको पसंद नहीं रहती हैं और जो चीज़ें आपको पसंद आने लगी हैं हो सकता है वो आपको पहले पसंद नहीं रही होगी। तो अगर ऐसा कुछ आपके साथ हो रहा है तो आपने भी एक बेबी बॉय को ही कंसीव किया है। नेक्स्ट है दोस्तों आपकी सूंघने की जो शक्ति है वो कम हो जाएगी, यानी कि जो चीज़ें आप पहले बहुत आसानी से सूंघ सकते थे, उसे स्मेल कर सकते थे, वो अब काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। आप उन चीज़ों को बहुत आसानी से स्मेल नहीं कर पाएंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा लक्षण होता है बेबी बॉय होने का। नेक्स्ट साइन है दोस्तों आपके हाथ पैरों में या फिर फेस पर छोटे छोटे बाल निकल आना, ये भी एक बहुत बड़ा साइन माना जाता है बेबी बॉय होने का। तो दोस्तों ये वो 10 सिम्टम्स थे जिनमें से अगर आपको एक भी अपने अंदर देखने को मिल रहा है तो ये माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।